Bina gas jalaye mithai आप पाँच से दस मिनट के अंदर तैयार कर लीजिएगा, वो भी घर पे। तो इस रक्षाबंधन लेकर आ गई हूँ मैं। ये mithai खाने में इतनी ज़्यादा टेस्टी कि आपके परिवार वालों से लेके आपके भाई सभी यही कहेंगे कि हर बार इसी mithai को है बनाना बहना। तो रेसिपी अच्छी लगे तो Subscribe करना मेरे चैनल को बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो चलिए आज का वीडियो मैं शुरू करती हूँ। तो इधर हमने ले लिया है एक बोल और बोल में डाल देंगे मिल्क पाउडर। तो ये हमने एक कटोरे के करीब लिया है, ग्राम में देखिए तो 50 ग्राम के करीब है। और इसी कटोरे से अब हमें लेना है नारियल का बुरादा। तो इसे मैंने लिया है डेढ़ कटोरे के करीब। तो ये करीबन देखा जाए दोस्तों तो 75 ग्राम के करीब मैंने ले लिया है। तो इन सभी चीज़ों को कटोरे से अच्छे से माप कर ही डालिएगा। और इधर हमने लिया है mithai मेट। आप इसकी जगह कंडेंस मिल्क का इस्तेमाल कर सकते हैं या चीनी को ग्राइंड करने के बाद उसमें दूध मिलाकर भी इस्तेमाल कर सकते हैं, पर इससे रिच सा टेस्ट आता है, बिल्कुल अच्छा सा फ्लेवर एक देता है। तो इसीलिए मैंने कंडेंस मिल्क या mithai मेट का इस्तेमाल किया है। तो चलिए बस थोड़ा थोड़ा डालकर इसे अच्छे से करना है मिक्स। तो इस बात का ध्यान रखिएगा कि सभी चीज़ों को अच्छे से माप कर लेना है। तो ये जो कंडेंस मिल्क आप देख रहे हैं तो इसकी कटोरी मैं थोड़ी सी छोटी वाली ली हूँ। तो इसे भी मैं आपको बता देती हूँ, जिससे मैंने मिल्क पाउडर और नारियल का बुरादा लिया था तो उस कटोरे से ये आधे कटोरे के करीब है। तो चलिए इसे अच्छे से पहले मिलाते हैं और रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक कमेंट शेयर करते हुए जाइएगा। बहुत इजी सा mithai है, पाँच से दस मिनट में आपकी ये mithai घर पर तैयार हो जाएगी, बिल्कुल झटपट सी। तो चलिए इसे रखते हैं अब साइड में। और इधर हमने ले लिया मिक्सी का जार और इसमें डालेंगे कुछ ड्राई फ्रूट्स, जैसे कि आपको दिख ही रहा होगा। तो इधर हमने लिया है पाँच से छः अखरोट, जिसे वॉलनट भी कहते हैं, तो इसे हमने इसमें डाल दिया है। और सात से आठ हमने लिया है काजू, और ये हमने तीन खजूर को अच्छे से खोल लिया था, इसका जो बीज है उसे निकाल लिया था। और इसमें डालेंगे छः आलमंड और बीस से पच्चीस किशमिश हमने इसमें ऐड किया है। और अब डालेंगे अंजीर, तो ये चार से पाँच अंजीर हमने ले लिया है। और इन सभी चीज़ों को अच्छे से करना है ग्राइंड। तो बस थोड़ा ज़्यादा ग्राइंड नहीं करना है, हल्का सा थोड़ा दरदरा रहना चाहिए। देखिए कुछ इस तरीके का, तो हल्का दरदरा ही छोड़िएगा, मिक्सी को चलाइएगा और बंद कर दीजिएगा, जल्दी से ग्राइंड हो जाएगा। और ये भी देख लीजिए दो से तीन मिनट हो गया है, बिल्कुल अच्छे से सेट हो चुकी है। तो इधर हमने लिया है सिल्वर फॉइल पेपर और इसको हमने कट करके रख लिया है। और इसके ऊपर अब हम इस मिल्क और नारियल के बुरादे का मिक्सचर को डालेंगे और इसे अच्छे से बेल लेंगे। तो इस डो को बिल्कुल अच्छे से धीरे धीरे हाथों से बेलिएगा। और देखिए हमने बेलन पे थोड़ा सा cooking ऑयल लगाया था, जिससे ये आपके बेलन में चिपकेगी नहीं। तो चलिए बस कुछ इसी तरीके से बेलना है हमें। तो ये थोड़ा सा भी मोटा है, तो चलिए इसी तरीके से इसे बेल लेंगे। और रेसिपी अच्छी लगे तो Subscribe करते हुए जाइएगा। और यकीन मानिए समझ में ना आए ना mithai कौन सी बनाए क्या करे, तो झटपट से ये mithai तैयार हो जाती है। और देखिए जो पार्ट इसके साइड के है ना, इसे बेकार हमें नहीं करना है, तो बस हाथों और चम्मच की मदद से इसे कुछ इस तरीके से लंबे शेप में कर लेना है, जिससे इसका कोई भी पार्ट बेकार नहीं होगा, आपको साइड नहीं करनी होगी, क्योंकि बहुत से होते हैं कि साइड कर देते हैं और बाद में समझ में नहीं आती कि इसे क्या करें। तो इसीलिए मैंने देखिए इसे इसी में सेट कर दिया अच्छे से। थोड़ी सी देखिए इसे मैंने लंबे या चौड़ाई शेप में बना लिया है। तो बस इसी तरीके से थोड़ा और हम बेल लेंगे। तो चलिए इसे बेलते हैं और ध्यान से बस धीरे धीरे फॉइल पेपर पे ही बेलिएगा। और एक बात का ध्यान रखिएगा, ये mithai बनाते समय अगर जो आपको ऐसा लगे कि ये थोड़ी चिपक रही है तो इस डो को डालने से पहले फॉइल पेपर पे थोड़ा सा cooking ऑयल या घी डाल दीजिएगा, जिससे ये चिपकेगी नहीं। और ये देख रहे हैं ना, ज़्यादा ना मैंने पतला किया है डो, ना ज़्यादा मोटा। और ये जो हमारी ड्राई फ्रूट्स वाली थी ना, जिसे हमने ग्राइंड किया था, तो इसे इसके ऊपर अच्छे से फैला लेना है। तो उंगलियों की मदद से बिल्कुल अच्छे से सभी तरफ फैला लीजिएगा, किसी साइड ज़्यादा या कम मत रखिएगा, बस इक्वल सभी तरफ हमें रखना है। तो बस इस तरीके से देखिए हमने फैला लिया है और अब इसे हमें करना है टाइटली फोल्ड। इस बात का ध्यान रखिएगा, बिल्कुल टाइटली फोल्ड कीजिएगा। तो देखिए फोल्ड करने में मुझे थोड़ी सी दिक्कत आ रही थी क्योंकि मैंने cooking ऑयल इसके ऊपर नहीं लगाया था। तो आप जब इसे बनाएं तो इसके ऊपर डो डालने से पहले इस पर थोड़ा सा घी या cooking ऑयल लगा लीजिएगा, जिससे ये जब ये फोल्ड कीजिएगा ना तो आपको दिक्कत नहीं होगी। मुझे थोड़ी सी दिक्कत हो रही थी, इसलिए मैंने आपको पहले ही बता दिया है कि घी या cooking ऑयल लगा लीजिएगा। और रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक कमेंट शेयर करते हुए जाइएगा। और देखिए बस धीरे धीरे इसे मैंने कैसे भी करके इसे फोल्ड तो कर ही लिया। तो देखिए दोस्तों इसे अच्छे से फोल्ड कर लिया है और टाइटली बिल्कुल फोल्ड किया, आप देख ही रहे हैं। और इसे अच्छे से कवर कर लेंगे और दोनों साइड के इसके किनारे उसे भी अच्छे से मोड़ लेंगे। तो चलिए इसके भी अच्छे से मोड़ कर इसे सेट होने के लिए हमें रखना है तीस मिनट के लिए फ्रिज में। अगर जो आपके पास समय हो तो एक घंटा भी रख दीजिएगा, तो ये और भी ज़्यादा अच्छे से सेट हो जाएगी। तो देखिए मैंने इसे तीस मिनट ही रखा था और ये अच्छे से सेट हो चुकी है। तो चलिए एक बार आपको खोल कर दिखा देती हूँ। और यकीन मानिए अपने भाइयों को अगर जो दीजिएगा ना ये mithai, तो आपके भाई यकीन मानिए बिल्कुल चट कर जाएंगे सारे mithai. तो इसलिए अपने लिए ज़रूर साइड में रख लीजिएगा, वरना आपको तो मिलने वाली नहीं है। और इसे आप चाहे तो किसी फेस्टिवल में भी बनाकर तैयार कर सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा कम समय में बनकर तैयार होती है और बिना गैस जलाए किसी झमेले के आप कहीं भी बैठकर इसे आराम से तैयार कर सकते हैं। तो देखिए इसे अच्छे से हमने फोल्ड करके तैयार कर लिया। थोड़ा सा इसके ऊपर डाला है घी और इसे अच्छे से थोड़ा सा रोल कर लिया था। तो कहाँ जा रहे हैं दोस्तों, कहीं जाइएगा मत, ये अभी पूरे तरीके से तैयार नहीं हुई है, तो अभी तो इस पर बहुत कुछ करना बाकी है। तो इधर हमने लिया है चांदी वर्क, तो ये mithai के ऊपर आपको दिखती है ना, बस ये वही वाली है। तो इसको मैंने देखिए दोनों साइड से अच्छे से लगाना शुरू कर दिया है। अगर जो ये आपके पास ना हो तो कोई बात नहीं दोस्तों, इसके बिना भी ये mithai टेस्टी ही लगती है दोस्तों। अगर जो आपके पास ना हो तो कोई बात नहीं, आप स्किप कर सकते हैं। ये बिल्कुल देखिए मार्केट जैसी दिख रही है ना, तो इसकी अब कटिंग कर लेते हैं। तो दोनों ये जो साइड वाले हिस्से हैं ना, तो इसे भी क्या करना है मैं आपको बताती हूँ वीडियो के लास्ट में, बस वीडियो के अंत तक बने रहिएगा।
और जैसा पीस चाहते हैं उस तरीके से कट कर लीजिएगा, मोटा पतला। अगर जो परिवार ज़्यादा हो और ये mithai कम लग रही हो तो थोड़ी सी पतली पतली सी बना लीजिएगा, तो इससे सभी को इस mithai का टेस्ट मिल सके। तो ये देखिए दोस्तों कितना टेस्टी सा लग रहा है ना। तो अभी भी ये बाकी है तो मैं आपको दिखाती हूँ। तो ये देखिए दोस्तों जो मैंने बताया था ना इसके साइड के हिस्से, तो बस इसे कट करना है, इसे इस तरीके से तोड़ लेना है और हाथों पे इसे कुछ इस तरीके से गोल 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 घुमा लेना है। तो देखिए कितना प्यारा सा एक डिज़ाइन निकल के आया है। तो देख लेना बस इसी तरीके से हमें चारों को कर लेना है। तो ये देखिए दोस्तों, तो दोनों साइड के किनारों से ये चार बॉल्स बनकर तैयार हुई है। तो कुछ इस तरीके से हमने mithai को देखिए सर्व किया है और अभी भी ये बाकी है। तो इधर आप देख रहे हैं ना, तो ये सिल्वर हमने बॉल लगाया, तो ये चॉकलेट वाली बॉल है, ये मैंने ऑनलाइन से ऑर्डर करके मंगाया था। तो चलिए इसे पहले हम लगा लेते हैं और अच्छे से सभी तरफ देखिए हमने एक एक करके लगा लिया, जिससे ये दिखने में और भी ज़्यादा टेस्टी और यूनिक लगे। तो कहते हैं ना दोस्तों, जो दिखता है वही बिकता है। तो बिल्कुल मार्केट जैसा एकदम मैंने बनाकर तैयार कर दिया है। यकीन मानिए इस रक्षाबंधन में ये mithai बना कर देखिएगा, परिवार वाले काफ़ी ज़्यादा खुश हो जाएंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।